Yes, we are live now. Hello friends, this is Himanshi and welcome to Lets Learn. तो आज हम फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, फर्स्ट यूनिट का, केंद्रीय विद्यालय का एग्जाम 2022-23 में आप देख ही रहे हैं। और बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग चलेंगे, एक्स्ट्रा चीजें साथ में पढ़ेंगे बट सिलेबस से भटकेंगे बिल्कुल नहीं। जो ऐसे चैप्टर्स हैं जिनको हम ये कह सकते हैं कि भाई ये चैप्टर्स आपके आपको पढ़ने ही हैं एक्स्ट्रा में, बेशक सिलेबस में मेंशन्ड नहीं है, उनको रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको डलवा देंगे, लेकिन सिलेबस के बिल्कुल साथ चलना है, सिलेबस को एकदम पकड़ते हुए चलना है, साथ में क्वेश्चंस के साथ चलना है जो केंद्रीय विद्यालय के पैटर्न पे क्वेश्चंस हैं, कुछ नए कुछ पुराने मिक्स करके क्वेश्चंस आपके होने चाहिए। लगभग हर चैप्टर में हम लोग डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो एक बार आप लोग आ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, what are you feel connected with. ये क्लास यूट्यूब पर भी लाइव है, ये क्लास करियर विल ऐप पर भी लाइव है और ये यूट्यूब पर लास्ट सेशन है। इसके बाद जो ये बैच है ये कंटिन्यू होगा करियर विल ऐप पर। जो लोग यूट्यूब पे जिनको ये देखना है कि भैया किस तरह से ये सेशंस चल रहे हैं और हम कैसे काम करने वाले हैं, उनको अगर समझने में कोई दिक्कत नहीं तो वो इसको डेमो के रूप में लेकर के और बैच में अगर उनको एनरोल करना है, समझ में आता है तो वो कर सकते हैं। हज़ारों की संख्या में लोग ऑलरेडी हैं बैचेस में, उसकी सिर्फ इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है, कोई आप पे ऐसे जोर ज़बरदस्ती या ऐसा कोई चिल्ला चिल्ला के बेचने वाला काम यहाँ नहीं होता है, है ना। आपको इन्फॉर्मेशन दी जाती है बैच की, आपकी इच्छा हो तो वो आप ऑलरेडी ही उतनी संख्या में जुड़ते हैं क्योंकि जो रिस्पॉन्स है या जो मेहनत है वो उसी तरह से होती है। तो किसी भी फेक वेबसाइट से बचेगा। आज सुबह भी मुझे एक मेल आया था, मैं सारे मेल चेक नहीं कर पाती हूँ बट उसमें कुछ मेल आ ही जाते हैं जिसमें आपने किसी फेक वेबसाइट से कोर्स ले लिया या कुछ कर दिया। सिर्फ करियर वेल ऐप पर ये कंप्लीट बैच अवेलेबल है। आज लास्ट डेट अच्छा सोलह हो गई है ना, हाँ तो कल तक ही था जो इस पर डिस्काउंट था। एक बार चेक कर लेना अगर वो कंटिन्यू कंटिन्यू हुआ होगा तो, अदरवाइज ये पेडागॉजी स्पेशल बैच है। अच्छा, कुछ लोगों को, मतलब बहुत ही कम लोग हैं, एक दो लोगों का मेल मैंने देखा है, ये गलतफहमी हो गई है कि पेडागॉजी स्पेशल अलग से लेना है और पीआरटी का अलग से लेना है। मतलब वो कॉमन सेंसिकल बात नहीं होगी ना। अगर आपने पीआरटी लिया हुआ है इसका मतलब पेडागॉजी आपकी साठ नंबर की सबसे ज्यादा पीआरटी में ही है, तो वो ऑलरेडी वहां कवर्ड ही होगा। पीआरटी कंप्लीट बैच का मतलब ही वही है। और ये जो पेडागॉजी बैच है, अगर आप पीआरटी में जनरल सब्जेक्ट कहीं और से पढ़ रहे हैं या फिर टीजीटी और पीजीटी वाले हैं, क्योंकि सिलेबस सेम है चालीस चालीस नंबर का, तो वहां पे उनको पेडागॉजी पढ़नी है अलग से, कॉमन सब्जेक्ट्स नहीं पढ़ने, तो ये उनके लिए है जो पेडागॉजी स्पेशल बैच है, है ना। पीआरटी वाले भी ले सकते हैं इसको। आप पेडागॉजी सिर्फ KVS की पेडागॉजी अगर आपको पढ़नी है अलग से, तब उस केस में ये पेडागॉजी स्पेशल आपके लिए है। चलिए स्टार्ट करते हैं। और एक दो लोगों से जिनका ऐसा कुछ हुआ है वो मेल कर दें मुझे, मैंने बोला भी है रिफंड करा देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हालांकि ईजी नहीं होता बट हो जाएगा। ठीक, चलिए स्टार्ट करें, पढ़ाई करें, देखें किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। क्या इतना जो आ, परेशानियां हैं, दर्द है कि भाई क्या आएगा KVS में आखिर हैं, तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए। मैक्सिमम स्कोर बिल्कुल आएगा जब साथ में मिलकर के मेहनत करेंगे। ज़्यादा बड़ी बड़ी बातें करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप पेपर दे के आएंगे, अपने आप पता लग जाएगा आपको चीज़ों का। तो पांच यूनिट्स हैं इसमें, चाहे आप पीआरटी के लिए पढ़ रहे हो, चाहे टीजीटी के लिए पढ़ रहे हो या पीजीटी के लिए पढ़ रहे हो। पहली यूनिट है अंडरस्टैंडिंग द लर्नर, पंद्रह नंबर की।
टीजीटी में ये 10 नंबर की है, बाकी सब में 15 की है, यानी पढ़ना तो सब कुछ है। अब इस फर्स्ट यूनिट में जब हम देख रहे हैं तो ये कुछ चार टॉपिक्स हैं जिसमें कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ यानी अंडरस्टैंडिंग द लर्नर वाली जो यूनिट है, इसमें concept of growth, maturation, development, principles of development और डिबेट्स ऑफ डेवलपमेंट और डेवलपमेंटल टास्क्स। तो डेवलपमेंट आपने सीटेट में भी पढ़ा है, ऐसा नहीं है कि अननेसेसरी नहीं पढ़ना है, क्योंकि अगर आपने बहुत ज्यादा पढ़ लिया है तो आप पेडागॉजी स्पेशल वगैरह बैचेस में होंगे, बहुत पढ़ाया है डेवलपमेंट पे, पता नहीं कितने कितने सेशंस हैं, तो ऐसा नहीं है कि वो वेस्टेज है, बट आपके पास तब समय था, अभी लिमिटेड समय है तो हमें उसी तरीके से चलना होगा। डिबेट्स ऑफ डेवलपमेंट ये आज हम करने वाले हैं। उससे पहले थोड़ा सा ग्रोथ को समझेंगे, थोड़ा सा मैचुरेशन को, इस पर क्वेश्चन कैसे पूछे हुए हैं वो समझेंगे, और क्या डेवलपमेंट है, बेसिक बेसिक्स समझ के चलेंगे। बाकी जो डिटेल में डिस्कशन है इन पे वो ऐसे ही चलने वाला है कि हम नेक्स्ट क्लासेस में क्या करेंगे, टाइप्स क्या हैं, फिर इनके इम्प्लीकेशंस क्या हो सकते हैं, डेविएशन क्या है, चैलेंजेस क्या आते हैं, है ना, या डेवलपमेंटल हजार्ड्स क्या हैं, ये सब चीजें हम करेंगे। तो आज हम ये छोटा सा टॉपिक उठाएंगे जिसमें डिबेट्स ऑफ डेवलपमेंट यानी क्या मुद्दे हैं, इश्यूज क्या हैं डेवलपमेंट को लेकर के। कुछ डिबेट्स चलती हैं जो हमने वैसे भी पढ़ी हैं, बस इनको अलग से पढ़ लेना है इस टाइम पे। जैसे हेरिडिटी वर्सेस एनवायरमेंट की एक डिबेट है कि नेचर वर्सेस नर्चर, या अर्ली एक्सपीरियंसेस इंपॉर्टेंट होते हैं डेवलपमेंट में या लेटर एक्सपीरियंसेस। तो ये कहीं ना कहीं आपने अगर मेरी क्लासेस में आप रहे हैं तो ये सुनी है ये बातें, ऐसा नहीं है कि नहीं सुनी है, बस इनको थोड़ा सा डिटेल में समझ लेंगे। मैचुरेशन के बारे में दो चार बातें करेंगे, उससे पहले ग्रोथ के कॉन्सेप्ट को भी थोड़ा सा समझेंगे, है ना, और इससे क्वेश्चंस कैसे पूछे हुए हैं ये भी देख लेंगे, और पूछे जा सकते हैं वो भी देख लेंगे, है ना, कि मैचुरेशन क्या है, एक डेवलपमेंटल प्रोसेस है, एक्सपीरियंशियल प्रोसेस है। और अगर हम बात करें मैचुरेशन के बारे में, लड़कियां पहले मैच्योर होती हैं कि लड़के, ये क्वेश्चन आपका KVS में पूछा हुआ है, मैं अपनी तरफ से नहीं बना रही हूँ, है ना। अपनी तरफ से भी जो बने हुए क्वेश्चंस मिलेंगे वो स्टैंडर्ड क्वेश्चंस ही होंगे, सिलेबस के आसपास ही, ठीक। ये जो डिबेट्स हैं वो किस तरह की डिबेट्स हैं, चार तरीके की डिबेट्स हैं जो मेजरली चलती हैं, फिर इस पे चर्चा करेंगे, उससे फिर क्वेश्चंस पे चर्चा होगी। तो आज कुछ कुछ काम हम करने वाले हैं और इसके लिए आपको बिल्कुल तसल्ली से पढ़ना है बिना भटके। जो लोग बैचेस में हैं ऑलरेडी, हम लोग शुरुआत में, मैं शुरुआत के सेशन जब शुरू होता है तो आपके कुछ डाउट्स या जो भी बातें होती हैं वो इनिशियली दो मिनट बात होती है, उसके बाद सेशन के लास्ट में आप अपनी बातें पूछ सकते हैं। सभी के डाउट क्लियर कर पाना पॉसिबल नहीं होता क्योंकि कई हजार लोग होते हैं ऑनलाइन में, यही एक समस्या रहती है, बट कोशिश रहेगी कि सेशन के लास्ट में जो भी मेजर डाउट्स हैं उनको लिया जाए, ठीक। ये सेशन आपका जो लोग ऑलरेडी बैचेस में एनरोल्ड हैं उनके जो ये सेशन है वेंसडे, थर्सडे और फ्राइडे, अभी जब तक सीटेट का एग्जाम ना हो जाए इसको तीन दिन रखेंगे, बाद में इसको पाँच से छह दिन, सैटरडे संडे ऑफ रहता है बेसिकली, नहीं तो मंडे टू फ्राइडे चलती हैं क्लासेस। तो अभी वेंसडे, थर्सडे और फ्राइडे शाम को साढ़े सात बजे ये सेशन रहेगा। ये बिल्कुल जैसे होता कई बार क्या है कि कुछ कॉमन टॉपिक्स होते हैं तो दो बैचेस में एक साथ चल रहे हैं। KVS के लिए हमने ऐसा बिल्कुल भी नहीं मैंने प्लान किया हुआ, बिल्कुल अलग इसको रखा है ताकि ढाई से तीन महीना ही है ना अभी आपके सामने, हम तो यही मान के चल रहे हैं कि तीन महीने हैं, तो उस तरीके से इसको टारगेट करें। जो ऐसे टॉपिक्स हैं जो एक्स्ट्रा में पढ़ने हैं उनको रिकॉर्डेड में भी डलवा देंगे, सिलेबस में अगर नहीं भी है मेंशन्ड। चलिए बात करते हैं ग्रोथ की, मैचुरेशन की और डेवलपमेंट की। बहुत बार हमने ये बातें की हुई हैं, सीटेट आपने निकाला है, मेरे साथ भी डिस्कशन किया होगा, आपको पता होगा। बहुत ही शॉर्ट में समझते हैं, फिर आगे चलेंगे डिबेट्स ऑफ डेवलपमेंट पे। ग्रोथ, डेवलपमेंट और एक वर्ड है मैच्योरिटी। सबसे महत्वपूर्ण जो इसमें वर्ड है वो है डेवलपमेंट। मैच्योरिटी कहीं यहाँ बीच में लिख लेते हैं, परिपक्वता जिसको हम कह रहे हैं। ग्रोथ हमें पता है वृद्धि कहते हैं, ठीक। इसको समझने में फोकस करेंगे। वृद्धि, ये तीन शब्द हैं और तीनों का मतलब जो है, अगर एक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बिल्कुल एक है, दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो अंतर इनमें है, छोटे छोटे अंतर हैं, लेकिन ये सभी क्या हैं, ये डेवलपमेंटल प्रोसेसेस ही हैं, ये विकास की प्रक्रिया का ही हिस्सा है। अगर देखा जाए सब आपस में जुड़े हुए हैं, ऐसे ही आप विकसित होते हैं, ठीक। और इनको एक शब्द में समझें तो चेंज का नाम है, इन सब में परिवर्तन संबंधित हैं या परिवर्तन होते ही हैं, चेंजेस होते ही हैं। भाई आप अगर देखेंगे अपने पूरे डेवलपमेंट को, सीटेट वाले परेशान ना हो, कल से सीटेट की ही क्लास चलेगी यहाँ let's learn पे, आज लास्ट क्लास है KVS को लेकर के, है ना, फिर बैचेस में ही चलेगी सिर्फ KVS की क्लास, और जब सीटेट खत्म हो जाएगा तब प्रैक्टिस के लिए प्रैक्टिस KVS की करेंगे यूट्यूब पर, ठीक है। टेंशन मत लो सीटेट वालों, सारी प्लानिंग है। देखिए तो हम कह सकते हैं कि चेंजेस अगर एक वर्ड में समझें तो हम कहेंगे चेंज, चाहे वो ग्रोथ हो, चाहे वो मैच्योरिटी हो, चाहे वो डेवलपमेंट हो, क्या होता है तीनों में परिवर्तन होते हैं। कैसे परिवर्तन? ऐसे ही रात को सोए सुबह उठ गए, हाथ अचानक से लंबा हो गया, कोई भी रैंडम परिवर्तन नहीं। कैसे परिवर्तन? पीओएस वाले परिवर्तन जो हमने सीटेट में भी पढ़े हैं, यानी प्रोग्रेसिव परिवर्तन, प्रगतिशील, ऑर्डरली सीक्वेंस में होंगे, सीक्वेंशियल। तो एक ऑर्डर में होने वाले चेंजेस हैं, एक सीक्वेंस में, क्रम में होने वाले परिवर्तन हैं, ग्रेजुअल परिवर्तन हैं, अचानक से नहीं, किसी बीमारी की वजह से नहीं, थकान की वजह से नहीं, ठीक। और ग्रोथ क्या है? ग्रोथ हिस्सा है, ग्रोथ डेवलपमेंट का भी हिस्सा है अगर देखा जाए तो मैच्योरिटी भी लगभग उसी का हिस्सा है, डेवलपमेंटल प्रोसेस का ही हिस्सा है, ये कह सकते हैं। तो जब हम बात डेवलपमेंट की कर रहे हैं तो हम एक चीज समझ पा रहे हैं कि डेवलपमेंट एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें परिवर्तन शामिल होते हैं और ये वूम्ब टू टूम्ब चलती है। बहुत बार हमने ये समझा है, सुना है, जाना है, ठीक। इससे ज्यादा फोकस आज हम मेन टॉपिक पे करेंगे जो है हमारा डिबेट्स ऑफ डेवलपमेंट। ये जस्ट आपको इंट्रो या बैकग्राउंड देने के लिए जो पहली बार ही पढ़ रहा है बिल्कुल, ठीक। तो डेवलपमेंट, विकास क्या है? एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें परिवर्तन शामिल होते हैं और ये रैंडम परिवर्तन नहीं है, ये प्रॉपर आपके एक सिक्वेंशियल प्रोग्रेसिव आगे बढ़ते हुए क्रम में होने वाले परिवर्तन हैं। प्रोग्रेसिव, ऑर्डरली, एक ऑर्डर में होंगे, एक सीक्वेंस में होंगे, ठीक है, स्टेजेस में होंगे, वो परिवर्तन है जो क्रमशील होते हैं, एक ऑर्डर में होते हैं, प्रॉपर जिनका एक ऑर्डर है, ठीक है।
वूम्ब टू टूम्ब चलता है, जैसे चेंजेस की जो प्रक्रिया, चेंज प्रक्रिया है वूम्ब टू टूम्ब, यानी गर्भ से कब्र तक, यानी लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, रुकता नहीं है। कौन? डेवलपमेंट। तो अगर हम बात कर रहे हैं विकास की, तो जैसे आप 5 दिन के होते हैं, जैसे आप जन्म के समय होते हैं वैसे आप 2 महीने बाद नहीं रहते, और जैसे आप 2 साल में होते हैं वैसे आप 12 साल में नहीं होते, जैसे 12 में होते हैं वैसे 24 में नहीं होते, यानी चेंजेस होते रहते हैं। और इसी चेंजेस की प्रक्रिया, ये बेहतरी के लिए होने वाले जो परिवर्तन है, इन्हीं को हम कह रहे हैं कि भाई डेवलपमेंट है या हम आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, डेवलपमेंट को मॉडिफाई करना संभव है, यानी डेवलपमेंट को हम मॉडिफाई कर सकते हैं, रिवर्स नहीं कर सकते। तो मॉडिफिकेशन बिल्कुल संभव है, इसमें चेंजेस इसमें लाए जा सकते हैं, बट हम ये कहें कि आज आप अडल्ट हैं और कल आप बच्चे बन जाएंगे, रिवर्स कर देंगे हम गाड़ी की तरह, रिवर्स गियर डेवलपमेंट में तो नहीं होता, प्रतिवर्ती नहीं है, बट परिवर्तन संभव है। इस पे लंबी चर्चा हम करने वाले हैं आने वाले सेशंस में, ये जस्ट इंट्रो के लिए है जो लोग बिल्कुल पहली बार पढ़ रहे हैं। ठीक, तो ये एक बेसिक सी बात हुई। वहीं जब हम बात ग्रोथ की कर रहे हैं तो ग्रोथ जस्ट एक हिस्सा है डेवलपमेंट का। ग्रोथ किससे संबंधित है? हमारे फिजिकल अपीयरेंस वाले चेंजेस से, यानी जो शारीरिक परिवर्तन है, जो शारीरिक परिवर्तन है जिनको मापा जा सकता है, जिनको देखा जा सकता है, जिनका मेजरमेंट संभव है, जैसे आपकी हाइट का बढ़ना, आपके वजन का बढ़ना, आपकी शेप का, आपके साइज का बढ़ना, जिन चेंजेस को आप यूनिट्स में मेजर कर सकते हो। यूनिट्स बोले तो सेंटीमीटर में आप देख रहे हो भाई कितना पेट निकल गया है ना, या हाइट कितनी बढ़ गई है इंचेस में आप देख रहे हो, ठीक, किलोग्राम में आप देख रहे हो वेट कम हुआ ज्यादा हुआ क्या हुआ। आप बेसिकली मेजरेबल चेंजेस हैं जिनको परिमाणात्मक परिवर्तन भी कहते हैं, यानी क्वांटिटेटिव चेंजेस हैं जिनको आप क्वांटिफाई कर सकते हो, स्ट्रक्चरल चेंजेस हैं। तो ये शारीरिक एस्पेक्ट से, शारीरिक पक्षों से जुड़ी हुई है। किसका हिस्सा है? डेवलपमेंट का ही हिस्सा है। तीसरी एक चीज है मैच्योरिटी। मैच्योरिटी बोले तो परिपक्वता, ग्रोथ यानी वृद्धि। मैच्योरिटी एक ऐसी चीज है जो highly related to heredity. Heredity बोले तो आनुवांशिकता, जो आपके जीन्स, जो आपका डीएनए, पूरी जो कोडिंग है, जेनेटिक मेकअप है आपका, उससे संबंधित है मैच्योरिटी। मैच्योरिटी एक ऐसी चीज है, परिपक्वता, जो आपके लिए पूरा ब्लूप्रिंट तैयार कर दिया है जिसने कि भाई ये आपके डीएनए में, ये आपके जेनेटिक्स में कोडेड है, ये इंफॉर्मेशन, जैसे एनवायरनमेंट मिलेगा, जैसे टाइम के साथ अनफोल्ड होते रहेंगी ये कैरेक्टरिस्टिक्स या ट्रेट्स। भाई आपको पता है 7 महीने का बच्चा है, वो बैठना शुरू कर देगा, है ना, 8 महीने का बच्चा है खड़े होना शुरू कर देगा, 12 महीने या 1 साल में चलना शुरू कर देगा। ये किसकी वजह से हो रहा है? मैच्योरिटी की वजह से। आपने ट्रेनिंग नहीं दी है और आप दे भी नहीं सकते, 2 दिन का बच्चा है कैसे ट्रेनिंग देंगे? तो बिना मैच्योरिटी के तो आप ट्रेनिंग भी नहीं दे सकते। और मैच्योरिटी एक ऐसी चीज है जिसमें ट्रेनिंग का, एजुकेशन का, या एनवायरमेंट का बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं है। हम कहते हैं कि इंडिपेंडेंट है ट्रेनिंग से, गाइडेंस से, इसको कोई जरूरत नहीं गाइडेंस की। हेरिडिटी से जो जेनेटिक कोड आया है उसकी वजह से एनवायरमेंट में अनफोल्ड होने वाले कैरेक्टरिस्टिक्स, विशेषताएं, ट्रेट्स क्या कहलाते हैं? मैच्योरिटी कहलाते हैं।
भाई बच्चे की टांगों में अगर मैच्योरिटी नहीं है, साइकिल चलाना कैसे सिखाएंगे? नहीं सिखा सकते, चलना भी नहीं सिखा सकते जब तक वो उसकी जो बॉडी है, उसका जो माइंड है, कुछ चीजों के लिए मैच्योर नहीं हुआ, परिपक्व नहीं हुआ। तो ये एक ऐसी चीज हुई मैच्योरिटी। हालांकि हरलॉक कहती हैं कि, हरलॉक कहती हैं ना, कई लोगों को ये नहीं पता लगता, पूरा चाइल्ड डेवलपमेंट पढ़ लेते हैं कि हरलॉक महिला थी कि पुरुष। तो मिसेस हरलॉक कहती हैं कि अगर एनवायरमेंट बहुत ही ज्यादा कंट्रोल्ड हो, ऐसा एनवायरमेंट हो जहां जीने ना दिया जा रहा हो बच्चे को, मतलब बहुत ज्यादा कंट्रोल्ड अगर एनवायरमेंट है तो रिटार्ड, रिटार्डेशन जैसी समस्या बन सकती है, यानी मैच्योरिटी को भी बाहर आने में दिक्कत हो सकती है यदि एनवायरमेंट बहुत ही खराब है तो। तो हालांकि हम ये कहते हैं कि एनवायरमेंट का, ट्रेनिंग का, गाइडेंस का फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर बेहतर एनवायरमेंट होगा तो कोई नुकसान नहीं है। तो कोशिश तो ये करनी है एनवायरमेंट अच्छा ही दें, अदरवाइज जो नॉर्मल आपकी बातें हैं, जो टर्म्स हैं, आपको ये याद रखना है कि ट्रेनिंग का, गाइडेंस का, एक्सरसाइज का, इन सब चीजों का इस पर कोई खास फर्क पड़ता नहीं है। किस पर? मैच्योरिटी पर। ठीक, एफर्ट से आप किसी को ये सोचें कि नहीं आज तो हम बच्चों को पूरा बॉर्नविटा एक ही दिन में खिला दें, हालांकि होता कुछ खास नहीं है, शुगर ही है। तो अगर देखें तो एकदम से ये बड़ा हो जाएगा, एकदम से कुछ और करने लग जाएगा। आप पांचवी क्लास के बच्चे को दसवीं का सिलेबस नहीं पढ़ाते क्योंकि उसके लिए वो मैच्योर नहीं है अभी। अभी बायोलॉजिकल मैच्योरिटी धीरे धीरे उसका दिमाग, और मैच्योरिटी लगभग हर एस्पेक्ट में है, जो आपका शारीरिक पक्ष है, सामाजिक पक्ष है, लगभग हर एस्पेक्ट में। जो डेवलपमेंट है, हम आगे चल के नेक्स्ट क्लास में करने वाले हैं, टॉपिक वही है। तीन इसके मुख्य प्रकार हैं जिसको हम चार कहते हैं, सोशियो इमोशनल एक साथ जुड़ा हुआ रहता है, ठीक। तो ये चार मुख्य प्रकार या टाइप्स हैं, डोमेन्स ऑफ डेवलपमेंट हैं, और इसी तरह से मैच्योरिटी भी लगभग हर एक आयाम में आपकी होती है। जो डेवलपमेंटल प्रोसेसेस हैं, ग्रोथ से संबंधित प्रोसेसेस हैं, उनमें एनवायरमेंट को बहुत ज्यादा रोल की, एफर्ट की, प्रैक्टिस की जरूरत होती है। मैच्योरिटी में उतनी जरूरत नहीं होती। लेकिन मैच्योरिटी भी क्या हुई? डेवलपमेंटल प्रोसेस हुई, क्योंकि परिवर्तन तो इसमें भी शामिल है। दांत निकल रहे हैं बच्चे के, आप निकाल रहे हैं दांत? नहीं, खुद से निकल रहे हैं स्वतः, नेचुरली। क्यों? क्योंकि जेनेटिक मेकअप में कोडेड है। जैसे एक प्रोग्राम, एक सॉफ्टवेयर बनता है ना, कोड करते हैं लोग, कोडर्स, उस तरह से आपके जेनेटिक मेकअप में कोडेड हैं चीजें कि, कि भाई कुत्ते का बच्चा कुत्ता बनेगा, या वो पपी कहेंगे आप उसको, और इंसान का बच्चा इंसान बनेगा। ये जीनोटाइप है हमारा, है ना, अभी आएंगे उस पर भी। तो ये हमारा जेनेटिक मेकअप है जिसकी वजह से मैच्योरिटी के जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ट्रेट्स हैं, वो अनफोल्ड हो रहे हैं। तो हम कह सकते हैं ये सभी जो प्रक्रियाएं हैं, ये डेवलपमेंटल प्रक्रियाएं हैं, विकासात्मक प्रक्रियाएं हैं, डेवलपमेंटल प्रोसेस का हिस्सा है। ग्रोथ, मैच्योरिटी, डेवलपमेंट, डेवलपमेंट एक ब्रॉड टर्म है जिसमें ग्रोथ और मैच्योरिटी शामिल है। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं। चलिए, अगर फिर भी आप मैच्योरिटी की तरफ नजर डालना चाहें, और मैच्योरिटी एक हम कहते हैं सर्टेन एज तक हमारा दिमाग, शरीर, सारी चीजें डेवलप हो जाती हैं अडल्टहुड से पहले पहले ही। अगर हम बात कर रहे हैं मैच्योरिटी की, यानी परिपक्वता की, तो ग्रोथ आपकी सिर्फ मैच्योरिटी तक चलती है, ये बात हम जानते हैं। तो maturation is the unfolding of hereditary characteristics from time to time. जो समय के साथ, एज के साथ जो हमारे पोटेंशियल हमारे जीन्स में छिपा हुआ है वो अनफोल्ड होगा एज के साथ, उसको हम मैचुरेशन कह रहे हैं।
अभी जब ग्रोथ, डेवलपमेंट और इन सब का कंपैरिजन हम पढ़ेंगे तब इसको और डिटेल में जाएंगे। ये जस्ट एक इंट्रोडक्शन था, लेकिन इतनी बात से आप इतना तो समझ गए कि कहानी चल क्या रही है। एक क्वेश्चन है जो आपसे पूछा जा चुका है, मैचुरेशन इज, यानी परिपक्वता क्या है, बताइएगा परिपक्वता क्या है। चार ऑप्शन हैं आपके पास, फटाफट से बताएंगे परिपक्वता क्या है। हाँ ऑफ कोर्स ये सीटेट के टॉपिक्स हैं, इसलिए मैं ज्यादा इनको अभी टच नहीं कर रही हूं क्योंकि अभी हम आएंगे धीरे धीरे। ए ऑप्शन डेवलपमेंटल प्रोसेस है, एक्सपीरियंशियल है, सोशलाइजेशन है या एडजस्टमेंट की प्रोसेस है। भैया ये सारी अपने आप में भी डेवलपमेंटल प्रोसेसेस हैं। क्या है मैचुरेशन? एक विकासात्मक प्रक्रिया है, विकास की प्रक्रिया में तो मैचुरेशन हो रहा है ना। अभी हमने यही समझा, ग्रोथ है, मैचुरेशन है, किसके अंदर है ये सब? डेवलपमेंट एक ब्रॉड टर्म, ठीक है, तो विकासात्मक प्रक्रिया है ए ऑप्शन। अभी हम पढ़ने वाले हैं डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स। उससे पहले ये एक छोटी सी, ये ऐसा क्वेश्चन है जो आपको बात बातों में कहीं आ जाएगा, डायरेक्टली सिलेबस में नहीं दिखेगा। अगर हम देखें तो क्वेश्चन है कि मोस्ट एक्यूरेट बात कौन सी है, कौन सा एक स्टेटमेंट सही है, मोस्ट एक्यूरेट। पहला स्टेटमेंट है girls mature faster than boys, यानी लड़की लड़कों की अपेक्षा लड़कियां जो हैं वो तेजी से परिपक्व होती हैं। अब जिसने डेवलपमेंट को भी ठीक से पढ़ा है, अगर आप बैचेस में भी थे या बैचेस में ही हुआ है वैसे डिटेल में, कि एडोलेसेंस की भी एज लड़कियों और लड़कों के लिए अलग अलग बताई हुई है मैंने आपको, वो टेबल वाली याद कीजिए, स्टेजेस वाली, उसका रीजन है। देखिएगा अब इसमें सब अलग अलग जवाब दे रहे हैं, कोई एक कहेगा there is no general difference in the rate of maturation of boys and girls, यानी लड़के लड़कियों की परिपक्वता में कोई अंतर नहीं होता। देखो इसको जेंडर बायस से नहीं जोड़ना है, ये बायोलॉजिकल चीज है, है ना, इसमें मैं और आप सोसाइटी कुछ नहीं कर सकते हैं। The majority of girls nature mature more rapidly than majority of boys, यानी ज्यादातर लड़कियां जो है ज्यादातर लड़कों से जल्दी मैच्योर हो जाती हैं, या फिर boys mature faster than girls. तो इसका जो फैक्चुअल आंसर है वो ये है कि लड़कियां लड़कों से ज्यादा जल्दी मैच्योर होती हैं। जो लड़कियों की मैच्योरिटी की या प्यूबर्टी की भी एज है वो क्या है, आठ से तेरह वर्ष, और लड़कों के लिए वही नौ से चौदह वर्ष हो जाती है। इवन जन्म के समय पे भी ऐसा कुछ लोग मानते हैं कि जो लड़कियां हैं वो ज्यादा मैच्योर होती हैं, मतलब कुछ वीक्स का अंतर होता है लड़कों से। तो हम कहेंगे girls mature faster than boys, लड़कों की अपेक्षा लड़कियां जो हैं वो तेजी से परिपक्व होती हैं। ये डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स भी इनके फिर अलग अलग होते हैं, अभी डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स पे आएंगे हम, लेकिन उतना डिटेल में आपसे नहीं पूछेगा, बेसिक्स आपको पता होने चाहिए। लेकिन अब जिसने स्टेजेस को भी अच्छे से पढ़ा है उसको ये समझ में आएगा यार जो प्यूबर्टी की एज थी वो गर्ल्स के लिए और एक डेढ़ साल पहले थी, दो साल पहले थी, और बॉयज के लिए बाद में थी, तो कौन मेच्योर पहले हो रहा है, लड़कियां। तो ये कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपका कॉमन सेंस या आपका कॉन्सेप्ट अगर अच्छा है तो आप समझ जाएंगे कहानी चल क्या रही है। अब आते हैं इश्यूज और डिबेट्स पे, जो कि आज का मेन मुद्दा है जो हमें समझना है। यानी कुछ बहस हैं या कुछ मुद्दे हैं विकास को लेकर के, कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स भी आप इसको कह सकते हो।
के कुछ विवाद हैं अगर मैं कहूं तो वो कैसे विवाद हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि जो डेवलपमेंट है वो जेनेटिक्स की वजह से होता है या ज्यादा प्रभाव जेनेटिक्स का है ना कि एनवायरमेंट का, यानी जीन्स या हेरिडिटी या आनुवांशिकता उतना प्रभावित नहीं कर रही जितना पर्यावरण करता है। और दूसरे लोग कह रहे हैं कि नहीं, पर्यावरण ज्यादा नहीं करता, जीन्स ज्यादा करते हैं, हेरिडिटी ज्यादा करती है, नेचर वर्सेस नर्चर भी कहते हैं। अब इसको डिटेल में आएंगे। दूसरी एक डिबेट है जो कहती है कि जो डेवलपमेंट है वो एक स्मूथ प्रक्रिया है। अभी आप कल परसों एक क्वेश्चन हम कर रहे थे, शायद KVS का ही क्वेश्चन था कि स्मूथ प्रक्रिया है डेवलपमेंट या फिर ये कॉम्प्लेक्स प्रक्रिया है या ये स्टेजेस में होती है। तो ये भी दो तरह के लोग हैं। स्मूथ कौन मान रहा है यहाँ पे, जो ये कहेगा कि ग्रेजुअली होती है, कॉन्टिन्यूअस है, ठीक, और जो स्टेजेस मतलब डिस्टिंक्ट स्टेज है, तो कॉन्टिन्यूटी वर्सेस डिसकॉन्टिन्यूटी, सततता बनाम असततता। थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे आता है या थर्ड टाइप की डिबेट है कि जो शुरुआती सालों के आपके अनुभव हैं वो ज्यादा बेहतर या ज्यादा प्रभावी साबित होंगे या आने वाले, यानी आज आपकी साल, अगर आज आपकी एज जो है वो 20 साल है, 22 साल है, तो आपका प्रेजेंट का अनुभव या आपका रिसेंट अनुभव जो रहे हैं पिछले 2 3 4 सालों के, वो कॉलेज टाइम में अगर आप हैं तो वो ज्यादा आपके जीवन पे महत्व डाला है उसने, या फिर जो बचपन में कुछ घटनाएं घटी थी। तो आप देखेंगे इसमें बहुत बड़ा विवाद रहता है और कई लोग पूरे पूरे जीवन नहीं उभर पाते जो चीजें बचपन में घट जाती हैं। तो आएंगे इस चीज पे। ये एक और डिबेट होती है आपकी कि एबनॉर्मल बिहेवियर है या इंडिविजुअल डिफरेंसेस है, वो उतनी महत्वपूर्ण नहीं है, पेपर में कभी पूछी नहीं गई है, एनसीईआरटीज वगैरह में दी नहीं हुई है, बट हाँ हम फिर भी उस पर थोड़ी सी चर्चा कर लेंगे, ठीक। तो पहली डिबेट नेचर वर्सेस नर्चर की, जिससे एक क्वेश्चन भी इस बार आया था कि हेरिडिटी जो है आपकी क्या डिसाइड करती है, कि हेरिडिटी डिसाइड करेगी how far we will go या how far we can go. इस पे हमारी चर्चा हुई है प्रीवियसली, है ना। ये सीटेट वालों को बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। करियर will app download करना है, कहीं और से मत ले लीजिएगा, बस जो भी ये लोग पूछ रहे हैं पेमेंट कैसे करूं और कैसे लूं और व्हाट एवर, क्योंकि उसमें फिर आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा और वो बहुत ही गड़बड़ मामला है। फिर आप शिकायत करेंगे, हम लोग भी लगे हुए हैं कि जो भी इस तरह के लोग हैं उनको थोड़ा सा समझाया जाए कि भाई ऐसे काम मत करो, है ना। चलिए, अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर तो नेचर वर्सेस नर्चर डिबेट यानी प्रकृति एवं पोषण विवाद। प्रकृति का मतलब यहाँ हेरिडिटी से है, जो आपका जेनेटिक मेकअप है, जो फिक्स्ड होता है, स्टैटिक होता है, स्थिर होता है, क्योंकि आपके जीन्स थोड़ी बदल जाएंगे कॉन्सेप्शन के ही टाइम से, यानी गर्भाधान के समय से ही, जब आप मां के गर्भ में हैं तब से ही डिसाइड हो चुका है कि आपकी जीन्स क्या हैं, आपकी आंखों का रंग क्या होगा, बाकी पूरा जो भी कोड है वो सब आ चुका है। नर्चर क्या है, जो एनवायरमेंट है, जब आप मां के गर्भ से बाहर आ रहे हैं तो वहां एनवायरमेंट आपको मिल रहा है। तो हेरिडिटी ज्यादा प्रभाव प्रभावित करेगी विकास की प्रक्रिया को या एनवायरमेंट? ये बहस लंबे समय से चल रही है, आपने अपने बीएड डीएलएड वगैरह में कभी ना कभी पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी तो आज पढ़ लीजिए। आनुवांशिकता की जब हम बात कर रहे हैं तो ये स्टैटिक है, फिक्स्ड है। अगर देखें तो हेरिडिटी बहुत सालों साल में कहीं जाकर के जनरेशन बाय जनरेशन जाके धीरे धीरे जेनेटिक मेकअप चेंज होता है, अगर आप बिल्कुल एक्सट्रीम एनवायरमेंट में भी डाल दें तब जाकर के, है ना भाई। अगर आप इंडियन हैं और अमेरिका में जाके रहने लग जाएं तो एक दो जनरेशन तक पता तो लग ही जाएगा ना एटलीस्ट आपके कलर को देख के, आपकी कद काठी को देख के कि आप अमेरिकन नहीं है, या अमेरिकी कोई आकर के यहाँ रहने लग जाए तो दो तीन जनरेशन क्या, कई जनरेशन में जाकर के शायद थोड़ा बहुत आसपास स्थिति कलर में भी, इवन ये तो इतनी छोटी चीज है कलर, उसमें भी अंतर आसानी से नहीं आता, ठीक। तो हेरिडिटी एक स्टैटिक चीज है, उसका ज्यादा प्रभाव है, या एनवायरमेंट जो कि डायनामिक है, परिवर्तनशील है। ये सब बातें हमने पढ़ी है सीटेट में या नहीं? बिल्कुल पढ़ी है। परिवर्तनशील है, उसका ज्यादा प्रभाव है, है ना। तो इसको पढ़ करके ये परेशान नहीं होना कि हाय रे इंग्लिश लिख दी, जो मेरी बातें चल रही हैं उन पर फोकस करना है और जो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं वो मैं लिखवाऊंगी हिंदी इंग्लिश दोनों में, ठीक। ये जस्ट रेफरेंस के लिए है कि आप कमेंट सेक्शन में ना देखने लग जाएं कि क्या चल रहा है, तो फोकस इधर ही रखिए। टुडे मोस्ट साइकोलॉजिस्ट, यानी ज्यादातर साइकोलॉजिस्ट आज की डेट में ये मानते हैं कि जो डेवलपमेंट है वो इंटरेक्शन है किसके बीच का, हेरिडिटी और एनवायरमेंट के बीच का। यानी बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट या ज्यादातर लोग ये मानते हैं, यानी वुडवर्थ भी उनमें से एक हैं, जो कहते हैं कि जो डेवलपमेंट है वो बराबर है किसके, हेरिडिटी इनटू एनवायरमेंट, यानी गुणनफल है विकास की प्रक्रिया किसका, आनुवांशिकता और वातावरण का। योग नहीं है ये, मतलब एडिटिव नहीं है ये दोनों। क्वेश्चन भी प्रीवियसली पूछा जा चुका है कि ऐड नहीं कर सकते आप इनको, कि पिछहत्तर परसेंट जो है एनवायरमेंट है, पच्चीस परसेंट जो है हेरिडिटी है, बराबर सौ हो गया, ऐसा नहीं कर सकते। या फिफ्टी फिफ्टी भी, ऐसा भी नहीं है। इक्वली इंपॉर्टेंट है, बट किस क्षेत्र में कौन सा इंपॉर्टेंट होगा ये नहीं पता। अगर आप अपने इंटेलिजेंस को देखेंगे तो ये काफी हद तक प्रभावित होती है हेरिडिटी से, लेकिन अगर एनवायरमेंट ही ना मिले, मान लीजिए पेरेंट्स बहुत अच्छे हैं, बहुत एकदम गिफ्टेड हैं, और एनवायरमेंट बच्चे को नहीं दे पाए, कहीं ऐसी जगह रहने लग गए जाकर के जहां पर बहुत अच्छी सामाजिक और आर्थिक स्थितियां नहीं है, बट बच्चा गिफ्टेड है, उसका दिमाग अच्छा चलता है, तो अगर एनवायरमेंट अच्छा नहीं मिला तो जो बच्चा साइंटिस्ट बन सकता था, हो सकता है वो भगवान ना करे कुछ और टेररिस्ट बन सकता है बच्चा। अच्छा मतलब क्योंकि दिमाग तो वो लोग भी लगा ही रहे हैं ना। तो जो हेरिडिटी है, सिर्फ हेरिडिटी क्या करेगी, या हो सकता है जिस पोटेंशियल तक, ये तो एक नेगेटिव ही एग्जांपल हो गया, अगर हम दूसरे पक्षों में देखें, ऐसा होता है बट ये रियलिटी भी है, अगर हम दूसरे पक्षों में देखें तो पोटेंशियल जितना आप में था जो हेरिडिटी से मिला था, अगर एनवायरमेंट नहीं मिला तो नहीं अनफोल्ड होगा, नहीं सामने आएगा, है ना। जॉन कीट्स की एक कविता भी है कि पता नहीं कितने लोगों में पोटेंशियल है जो धरती के नीचे आज दबे हुए हैं, कि उस तरह का एनवायरमेंट मिल पाना, उस तरह की एजुकेशन मिल पाना, ट्रेनिंग मिल पाना, उन सब का भी तो बहुत अहम रोल है ना। इवन न्यूट्रिशन मिल पाना, आप तो देख रहे हैं आमिर खान ऐड कर रहे थे अब से कुछ साल पहले, या भारत में कुपोषण बहुत बड़ी समस्या है अपने आप में अगर हम देख रहे हैं।
माल न्यूट्रिशन की, तो वो अपने आप में प्रॉब्लम है। तो कितनी भी अच्छी हेरिडिटी मिली है और खाना ही ना मिले, जिस टाइम पे डेवलप होना था बच्चे को चीजें ही नहीं मिली, एनवायरमेंट ही नहीं है, तो हेरिडिटी किसी काम की नहीं रही। और अगर एनवायरमेंट बहुत अच्छा भी दे दिया और बच्चे का जो आईक्यू है बिल्कुल मूड वाली स्थिति है या बहुत ही कमजोर है किसी क्षेत्र में, मान लीजिए शारीरिक रूप से ही कमजोर है, बॉडी स्ट्रक्चर ही वैसा है because of jeans और व्हाटएवर, तो उस केस में एनवायरमेंट बहुत अच्छा भी दे दोगे तब भी ऐसा नहीं होगा कि एकदम से ओलंपिक में चैंपियन बन जाए। ठीक, तो ये बहस चलती रहती है कि हेरिडिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है या एनवायरमेंट, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि जो हेरिडिटी है दोनों इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो ये ध्यान रखना है। वुडवर्थ कहते हैं कि दोनों का बराबर या महत्वपूर्ण भूमिका है, लेकिन बराबर हर क्षेत्र में नहीं हो सकती। जैसे आपकी आंखों के रंग में एनवायरमेंट का क्या रोल है? जीरो, हेरिडिटी का रोल है। अगर हम कहें आपकी एजुकेशन में तो एनवायरमेंट का ज्यादा रोल है। तो कुछ एस्पेक्ट्स ऐसे हैं, कुछ पक्ष ऐसे हैं विकास के जिनमें एनवायरमेंट हावी हो जाएगा हेरिडिटी पर, और कुछ एस्पेक्ट ऐसे हैं जो हेरिडिटी जिनको सरपास कर जाएगी एनवायरमेंट की बजाय। अगर हम यहां बात करें तो हेरिडिटी जिसको हम कह रहे हैं या जीन्स कह रहे हैं हमारे, दो चीजें होती हैं, जीनोटाइप और फीनोटाइप। हेरिडिटी की जब हम बात कर रहे हैं, हालांकि अपने आप में एक चैप्टर है, इस पे आएंगे, अभी हम डिबेट के कॉन्टेक्स्ट में समझ रहे हैं बस इसको। आनुवांशिकता यानी आपकी हेरिडिटी, ठीक। तो हेरिडिटी हम दो चीजें देखते हैं जो हमारे जीन्स हैं। एक चीज है जीनोटाइप, जीनोटाइप हिंदी वाले भी जीनोटाइप ही समझ के लिखिएगा इसको, और फिनोटाइप, क्योंकि कुछ टर्म ऐसे हैं अगर आप हिंदी में पढ़ने चले गए आपको चक्कर उक्कर आ जाएंगे और पेपर में काम भी नहीं आएगा, क्योंकि पता नहीं वो किन नाम से दिया हुआ हो, इतने नाम है एक चीज के हिंदी में। तो टर्म्स, कुछ कुछ टर्म्स हैं जिनको आपको याद रखना है इंग्लिश में ही। जीनोटाइप बोले तो जो आपकी जीन्स जेनेटिक मेकअप है ये एक तरह से फिक्स्ड है और ये आपके लिए एक लिमिट सेट कर देगा, ये आपके लिए एक लिमिट सेट कर देगा, एक ब्रॉड लिमिट सेट हो जाएगी कि भाई आप इतना जा सकते हो। मतलब मान लीजिए अगर दोनों पेरेंट्स एकदम कम हाइट है उनकी, चार चार फीट के हैं, तो बच्चा अचानक से छह फीट हो जाएगा, ये बहुत ही कम संभावना है इस चीज की। अगर है भी तो वो फिर हेरिडिटी से कहीं कुछ चल रहा होगा, एनवायरमेंट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दे दिया, कुछ और दवाइयां खा रहे हो या what ever it is, तो हालांकि इतना ईजी होता नहीं है। तो जीनोटाइप क्या है, एक ब्रॉड लिमिट दे देता है कि इसमें खेलते रहो बेटा, ये तुम्हारी हायर लिमिट है और ये तुम्हारी लोअर लिमिट है। अब बीच में एनवायरमेंट आ जाएगा और वो डिसाइड करेगा कि कहानी चलेगी क्या आगे, ठीक। तो जीनोटाइप क्या है, एक लिमिट सेट कर देगा आपके लिए, है ना। भाई इंसान के बच्चे उड़ तो नहीं जाओगे, हवाई जहाज के बिना तो नहीं उड़ सकते, तो जीनोटाइप है भाई, इंसान का बच्चा इंसान बनेगा और गाय भैंस के बच्चे जो हैं वो गाय भैंस पैदा हो रहे हैं, इसका रीजन है जीनोटाइप, कि वो जेनेटिक कोडिंग है हमारी उस तरह की। दूसरी चीज है फीनोटाइप, जो ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यानी अवलोकनात्मक चीजें जो बाहर दिखेंगी, ये आपके जीन्स में है, ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यानी अवलोकनात्मक विशेषताएं या ट्रेट्स भी कह सकते हो आप इनको। आपके जेनेटिक मेकअप में थी चीजें, तो ये चेंज होता रहता है एनवायरमेंट की वजह से फीनोटाइप। लेकिन जो जीनोटाइप।